इस्राइल हिजबुल्ला की जंग में यमन का हूती, सीरिया और इराग के प्रतिरोधी समू इस लडाई में कूट पड़े हैं लेकिन इस्राइल की इस जंग को लेकर एक खूफिया रणनेती है जिसे पूरे मिडिलीस्ट का समी करण बदल सकता है दरसल मिडिलीस्ट में इरान ने इस्राइल के लिए एक जाल बिचाया है जिसमें तेलवीव बुरी तरब हस चुका है मौका मिले लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इस्राइल की ये चाल काम्याब हो रही है क्योंकि लेबनान में इरानी दूतावास ने कहा कि एक बार फिर से इस्राइल निगहनी आबादी वाले इंदलाकों में खूनी नरसंगार करके अपनी जूटे तरकों को न्यायोचित ठहराने की कोशिश की है इसमें कोई शक नहीं है कि ये अनिंदनी ये अपराद और लापरवा व्यवहार एक कमभीर वृद्धी का प्रतिनिधित्व करता है जो खेल के नियमों को बदलता है और इसके अपरादी को उचित रूप से डंडित और अनुशासित किया जाएगा वहीं हिजबुल्ला ने इन हमलों को लेकर कहा कि बेरूत के दक्षणी उपनगरों में नागरिक भावनों में हत्यारों या हत्यारों के भंडार की मौझूदगी के बारे में इसराइली कबजे के जूटे दावों का खंडम करता है आपको बता दे कि आईडियाफ ने 27 सितंबर 2024 को लेबनान में 30 से जादा हवाई हमले किये थे जिन में से अभी तक 700 लोगों की जान चली गई है जबकि 3000 से जादा घायल हुए है वहीं इरान के विदेश मंत्री ने इसराइल के पीम बेंजामिन नितन्याहू को दो टूप कह दिया है इरान के विदेश मंत्री अबवास अराक्ची ने कहा हम इसराइल के परदान मंत्री बेंजामिन नितन्याहू की घ्रिणे धमकियों की तीखी निंदा करते हैं इन्हों ने संबोधन में चेतावनी दी थी prawdитесь कि उनका देश इरान पर हमला करने में सक्षम है। ये अतिहासिक शर्म की बात है कि हाई प्रोफाइल हत्यारा सन्युक्त राश्चु में आने और अपने घ्रिणे जूत और अन्य राज्यों पर आक्रमण करने और अधिक लोगों को मारने की अपमान जनक धमकियों के साथ महासभा को जहर देने की हिम्मत करता है। आपको बता दे कि इरान के इस बयान से पहले इसराइली पीम बिंजमिन नितन्याहु से युक्त राश्चु को संबोधित करने कहती जहां पर उन्होंने खुले तोर पर इरान पर हमले की धमकी दी थी लेकिन बड़ी बात ये है कि इरान अभी तक सीधे तोर पर इस युद मे में शामिल नहीं हुआ है वो परद्य के पीछे से हिजबुल्ला हूती इराक और स्विधिया के प्रतिरोधियों को हत्यार और गोला वारूत सप्लाई कर रहा है और उन्हीं हत्यारों के बल पर ये चोकड़ी इसराहल पर हावी हो रही है झाल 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 झाल